हलो दियाए स्टुदेंट्स एक पर्टिकुलर एक कुश्चन है जो बार बार आपके कमेंट सेक्ष्चन में आता है और मैं चाहता हूं कि उस पर्टिकुलर कुश्चन का अलग से आपको प्रॉपर जवाब देदूं क्योंकि आज की डेट में मैथ्स कार्ट पे आपके मोर देन 1650 वीडियोज है ठीक है और यह सब का कन्फुजन बार बार बना रहता है स्टुदेंट्स का हला कि उसमें एक कमी है वो यह इस बात की है कि वो प्रॉपरली यह नहीं देख पा रहे हैं कि जो लेवल है जिस लेवल पर कुश्चन करवाए जा रहे हैं या वीडियोज वो किस लेवल के हैं ठीक है ना तो बार बार एक ही कुश्चन पुझा आता है इस यह वीडियोज कवर सब्सक्राइब को सीब्सक्राइब एंट है तो यह मैं चाहता हूं कि 100% आपको क्लेय कर दूं कि किस लेवल पे किस तरह का काम हुआ है और आपका काम उसमें आपका पा में discussion होती है हाथ में book होती है और आप hand to hand questions करते है manually वो चीज़े handle होती है और यह जो videos जिस तरह से आप देखते हैं तो उसमें क्या फर्क आ जाता है ठीक है तो मेरा केना यह है कि जितना भी जो part cover किया है मैंने वो 100% board level पूरा ही cover करता है yes it is 100% it covers the board level right कुछ part कुछ derivation में कुछ थोड़ा सा कुछ ऐसा part बच जाता है मतलब more than 95% मैंने cover किया है सारे derivations solve किये सबी जितने formulas हैं उनको हम cover करते है और उसके बाद में board level के questions तो लिए ही हुए है तो basic से ही मेरा start है तो इसमें तो कहने की बात नहीं है कि board level तो 100% इसमें cover होई रहा है 11 CBSE level cover हो रहा है 12 CBSE cover हो रहा है 100% cover हो रहा है रही बात कुछ सवाल जो practice करने की होती है maths is subject of practice right जब तक आप practice नहीं करेंगे और इस तरह के सवालों को पूछेंगे तो इसमें एक बात और चुपी हुई होती है कि मतलब कि अगर मैं सभी questions के solution मैं दे दूंगा और आप history की तरह से सारे सारे देखते चले जाएंगे तो उससे आपका एक चीज तो हो जाएगी कि आपने derivations देख लिए सब कुछ बाते देख लिए syllabus check कर लिया लेकिन आपने practice नहीं की और जब खुद ने practice नहीं की सवालों की तो ये बात confirm मानिये कि आप जब exam में जब उस question को solve करेंगे तो वहां mistake आएगी वो जो error निकालने का काम होता है error खुद की जब हम कई question solve करते हैं तो दीरे दीरे जो है हम चाहते हैं कि वो errorless बने errorless मतलब हमारा जब solution है वो हम बिल्कुल right answer पर पहुँचे वो तभी possible है जब maximum practice होनी चीए ठीक है इस बात को ध्यान रखें कि यह आप जब question पूछते हैं तो इसकी वीच में आपकी एक कमजूरी छुपी होती है वो यही कि आप practice काम कर रहे होते हैं आप सोचते कि वीडियो देख देखके सारा हम कर लें वो सब नीच चलेगा देखे अगर आप चाहते हो कि math solid हो तो ज़रूरी है कि मतलब उसकी practice ज़रूरी है questions की ठीक है आप अगर माल लेजे यहां वीडियो पर देख लेते हैं पांच question देख लेते हैं पर्टिकलर एक pattern के तो कम से कम 3-4 सवाल आप भी उस type के सवाल सवाल करके देखेंगे तो वो questions आपके अलग अपनी tax book से हो सकते हैं या जो भी आपके पास में book है उससे हो सकते हैं यह बात ध्यान रखें ठीक है तो board level जो है CBSE 11-12 का हमारे maths card पे 100% covered है राइट कुछ एकके दुखके points थियोरी के जो मैंने हो सकते हैं डायरेक्ट लिख दियों अधरवाइस मैं सभी solve करते जा रहा हूँ तो theoretically और even जो questions है questions में कुछ कमी रहती है सारे साब बहुत सारे सवाल नहीं लगाए जा सकते हैं इस वज़े से कुछ उनको सवालों को जो peculiar questions है उन्हीं को निकाल निकाल के सामने रखते हैं ठीक है second point is your video covers up to je men's level yes it covers 100% 100% it covers right तो 100% जो है यह je men's level भी cover करता है अब प्रही बात यह फिर आप सवाल पुछोगे तो point मैं यहीं बोलूँगा कि आपने कितनी practice की मैं इस बारे में एक video पहले ही बना चुक हूँ कई मैंने बताया था कि 70% efforts होते हैं student की तरफ से 30% होते हैं teacher side से तो मैं अगर आप चाते हो कि मैं तो 90% efforts लगा दूँ आप खली 10% efforts लगा के और आपका आराम से हो जाए आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो यह guarantee मैं बिलकुल नहीं दे रहा कि अलब मेरे वीडियो देखने से आपके सारा selection हो जाएगा क्योंकि उसमें practice वाला part तो रहती है उसको बोलते practice वो अगर नहीं होती है तो question solve करते हुए जो आपकी error आयाती है इसलिए mistakes होती है उनको कौन सुदारेगा वो practice से ही खतम होती है और एक confidence आता है जब हम सवाल solve करते हैं तो वही मैंने जो किया solve सही किया अब रही बात हो जकता answer गलत हो हो जकता question गलत हो ठीक है इतना confidence जब generate हो जाएगा आप में तब आप समझ लीजे कि आप maps के proper student बनते हो तो इसके लिए आपकी तरफ से 70% effort साना चाहिए मेरी तरफ से 30% effort आना चाहिए तो यह जो मैं जितना आपको video available करा रहा हूं यदि आप उसका double अगर अपने घर पे अगर तयार करें questions problem practice करें दन आप माल लीजे कि solid काम हुआ तो जी मेंस का भी 100% level covered है यहां पर जो कुछ questions है जिसे multi correct option type के questions है वो कम हो जाते हैं और जो match the column है integer type questions है कुछ part इसमें छूट जाता है लेकिन उसको theoretically और रही बात जो question के जो format है वो बहुत ज़्यादा माइने नहीं रखते हैं उनकी थोड़ी सी आपकी practice करने की जरूत है क्योंकि जो maths का जो backbone है backbone इस बात का कि जो theoretical concept है वो हमने clear कर लिया और उसमें based questions जितने all possible type के जो questions है वो cover करी चुके हां रही बात यह आपकी बात सही हो सकती है जो passes type हो गया कुछ integer type questions हो गया match the columns हो गया IAT JE में उस सब आते हैं JE मेंस में तो नहीं है मैं भी यह बता रहा हूँ आपको तो JE मेंस का तो 100% बोल रहा हूँ cover होता है हम बात करें advance level की तो advance level के मैं मानूगा की पूरे questions नहीं रखे जा सकते channel पे channel पे उस level पे सारे सवाल और उसी सारे format के बहुत ही रखना मुश्किल है क्योंकि एक-एक सवाल जब discuss होगा और advance में जब थोड़े questions बहुत lengthy जाते हैं तो कही सवाल जब हम simplify करना चालू करते हैं तो 15-20 minutes से उपर जाता है वो तब जब मैं solve करूँ अलग से या आप solve करें अलग से वो यहाँ जब display पे दिखाया जाता है जब solve करके दिखाया जाता था उसमें तो ज़्या मैं time ज़्यादा लेता हूँ ठीक है तो अब तीसरी बात है कि is your video covers up to jee advanced level तो jee advanced level पे हमें एक काम करते हैं कि जो भी concept discuss किया होता है उसके जितने भी questions जितने भी उस particular format के jee advanced में आये हैं वो आप देखिए videos में कि वो सब मैंने cover किये हैं तो जितने भी advanced level के questions आये हैं वो especially स जारे इसमें covered है लेकिन अगर पुछेंगे कि क्या 100% है तो ये वाला जो segment है वो 100% नहीं है it is not 100% right इसको मैं ऐसे ही बोलूँगा कि 100% ये cover नहीं हो रहा तो बोले कि क्या cover कर दिया है इसमें इसमें हमने concept theoretical concept पूरा आई गया है ठीक है और उसके बाद में आगे questions direct questions ने पर आये है और कुछ पार्ट इसमें छूट जाता है वो variety of questions variety of different format of questions match the column हो गया integer हो गया और multi-correct option type questions है वो भी मैंने कई जगे करवाए है ठीक है ना तो लेकिन वो पूरे-पूरे questions की वैसे questions की practice नहीं है तो ये वाली चीज आप cover कर सकते हो कैसे इस वाली चीज के questions आप खु particular channel से आप सारा cover ले सकते हो अगर आप चाहें तो क्योंकि अगर इस जेई advance के लिए जितनी requirement है उस अभी मैंने लगबग 70% पावर कर दिया है उसमें basic concept आ जाते हैं उसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं chapter की understanding आई जाती है रही बात सवालों के format की तो वो questions आप लेके और उनकी practice करके आप उस पार्ट पर भी expert बन सकते हो ठीक है ना तो मतलब बहुत सारा पार्ट इस तरह से cover हो रहा है तो यह confusion नहीं रहना चाहिए क्योंकि जब यह सवाल आप पूस्ते हैं जब भी कि क्या आपके जो चैनल पर जो वीडियोज हैं यह किस level पर हैं क्या board level cover हो रहा है कि time आपके short होते हैं बहुत सारे आपको बहुत सारे काम करने होते हैं फोन पर जब आप लगते हैं उस पर लग जाते हैं Facebook यूट्यूब पर तो आपको पता ही नहीं चलता है कि आप एक दो गंटे तो वहां से भड़ावट निकल गया आपका ठीक है ना या WhatsApp पर कुछ कर रहा है तो इतना time निकल गया वो point को ध्यान रखिया और उसमें से कुछ time कट करके उसके maths के questions की practice करने के लिए लगाई है क्योंकि वो practice मांगता है तब ही आप उसमें strong होते हैं ठीक है ना तो जितने भी हैं कोई अगर आप आप बोलोगे कि विराट को लिय ऐसे थोड़ी मतलब इतने उपर लेवल पर अगर गया है तो वो मतलब practice चल रही है खाली हवाबाजी से काम नहीं होता है कि मतलब वो बहुत डीब डाउन जो है बहुत practice करते है तब उस लेवल पर performance आती है और तब कहीं जब है work होता है ठीक है ना तो maths में एक जो main point आता है practice का आता है अगर आपकी practice नहीं है तो आप यकीन मानिए कितनी आप सारे सारे वीडियो भी देख लेंगे एक chapter के सारे all possible questions को भी अगर वीडियो में देख जाएंगे तो भी एक पाच छूट जाएगा वो part है practice का कि सवाल मैंने कुछ से किया और उसका answer मैंने सही निकाला उस से नहीं आती उसके लिए आप ही को practice करनी पड़ेगी ठीक है तो मैं चाहूँगा कि यह point आपका clear हो जाए all the best